Greetings everyone, welcome to the official channel of Law Prep Tutorial. Finally इंतजार की घड़ी खत्म ही हो गई और CLAT 2025 का फॉर्म आउट हो चुका है। इस पर्टिकुलर वीडियो में बहुत ही तेज़ी से डिटेल्ड वे में हम आपको लेके जाएंगे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या है CLAT 2025 को फिल करने के लिए। तो ज़्यादा आपका टाइम ज़ायर ना करते हुए सीधे मुद्दे पे आते हैं और CLAT form को फिल करने के लिए जाते हैं। आपको अपने गूगल के, अ, अ, सर्च इंजन पे consortium of N L U's dot A C dot in नाम की वेबसाइट लिखनी है। आप जब इस वेबसाइट को खोलेंगे तो ये वेबसाइट कुछ इस तरीके से दिखाई देती है और आपको यहाँ पे ऑटोमेटिकली CLAT 2025 का registration का लिंक दिख जाएगा जिस पे आपको क्लिक करना है। अब अगर आपने अपना अकाउंट ऑलरेडी बनाया हुआ है तो आपको लॉगिन करना है, अदरवाइज आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के प्रोसेस से हम स्टार्ट कर रहे हैं, ये मान के चलेंगे कि आप एक न्यू यूज़र हैं, राइट। और यहाँ पे हम अपना नाम डालते हैं, we will enter our name, right, we'll enter the mobile number, right. After this जब ये आप डालेंगे फिर आप अपनी ईमेल आईडी डाल दीजिए, you can enter your email ID, okay, alright. After this you can create a password which should be same, easy password रखिएगा जो आप याद रख सकें, पासवर्ड भूल जाए बार बार कोई सेंस नहीं है। अपने नाम में ही लेटर्स को आगे पीछे करके, ये कोई आपका जीमेल का पासवर्ड नहीं है जो आपको बहुत डिफिकल्ट रखना चाहिए, ठीक है। ये करने के बाद आप रजिस्टर पे क्लिक करिए, राइट, और आपको आपके मोबाइल फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा। आप you will receive an OTP. जब ओटीपी है वो ओटीपी आप एंटर करिए, वो ओटीपी आप एंटर करेंगे और फिर आपका अकाउंट जो है वो क्रिएट हो जाएगा, राइट। अब गूगल पे आप इसको सेव करना चाहते हो सेव कर सकते हैं, वैसे तो सेव नहीं करना चाहिए। उसके बाद आपको फिर सब्सिक्वेंटली क्या करना है, लॉगिन करना है जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था उसके साथ, और फिर आप लॉगिन कर लेंगे, right. Now it will tell you certain details. It, it is telling you the candidates सारी eligibility criteria अपनी चेक कर लें, राइट, सारी eligibility requirements for reservation categories check कर लें जो रेस्पेक्टिव एनएलयू स्टिपुलेट करते हैं। हर एनएलयू की अपनी रिजर्वेशन पॉलिसी होती है, उसमें रेलेवेंट documents चाहिए रहते हैं। सो फॉर that आपके जो भी कॉलेजेस आपके प्रेफरेंस वाले हैं आप उसको कर लीजिए। Consortium of LNUs and the organizing university shall not be responsible for the consequences arising from any errors or omissions by candidates in the application process, and that is why आपको आपका Form filling में जो डॉक्यूमेंट यूज करते हैं उसके लिए बहुत ही पर्टिकुलर रहना है, राइट। CLAT 2025 का एप्लीकेशन भरने से आपका राइट फॉर एडमिशन नहीं एक्सरसाइज होता है, नहीं आ जाता है, ये आपको यहाँ पे बता रहे हैं। आप, आ-, आपका एडमिशन जो है वो वेरिफिकेशन ऑफ documents पे, मिनिमम क्वालिफिकेशंस पे, CLAT के स्कोर, रैंक पे या जो भी रेस्पेक्टिव एनएलयू eligibility criteria लगा रहा है उसके बेसिस पे होगा, राइट। अब आपको उसके लिए उसने ऑलरेडी एक पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ की लिंक दे रखी है, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। हालाँकि इतना कॉम्प्लिकेटेड है नहीं, इतनी डिटेलिंग में आपको जाना नहीं है। अगर आप किसी स्पेशल कैटेगरी के हैं, अगर आप एनआरआई स्पॉन्सर्ड कैटेगरी के हैं तो आपके पास उसके वैलिड documents होते हैं। अगर आपके पास S C, S T, O B C का कैटेगरी है तो आपके पास उसके वैलिड documents होते हैं। आपकी क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट अगर आप अपीयरिंग है तो नहीं होगी आपके पास। आपका प्लेस ऑफ रेसिडेंस है वो परमानेंट होना चाहिए, जो आपके आधार कार्ड पे, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे लिखा है जहाँ के आप परमानेंट निवासी हैं, आप वहीं का, अ, एड्रेस दें। क्लास टेंथ के, के दौरान आपका जो परमानेंट एड्रेस था आप उसी को कोशिश करिए रखिए, या आधार कार्ड, वोटर आईडी जैसी चीज़ों में जो आपका, अ, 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 परमानेंट एड्रेस है उसको रखने की कोशिश करिए। फिर आपसे यहाँ पे, अ, कैटेगरी पूछेगा तो आपको ऑब्वियसली यूजी फिल करना है और आप वहाँ पे अप्लाई फॉर CLAT पे जाएँगे, right. You have selected to apply for under graduate courses, please confirm, definitely you will confirm. और फिर आपको यहाँ पे क्रमबद्ध तरीके से सीक्वेंशियल मैनर में personal information, communication details, qualifying examination details, test preference centres और रिजर्वेशन, ये चार कैटेगरीज हैं इंफॉर्मेशन की जो आपको फिल करनी है। अब फोटोग्राफ, ऑब्वियसली आप फोटोग्राफ को ऑलमोस्ट, uh, 260 के बी के आसपास रखने की कोशिश करिएगा। यहाँ पे लिखा गया है कि जेपीजी और पीएनजी फॉर्मेट में ही फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है, तो अपने फो-, फोटोग्राफ का फॉर्मेट आप चेक कर सकते हैं। मान लीजिए उस फॉ-, फॉर्मेट पे नहीं है तो आप आराम से गूगल पे लिख सकते हैं reduce, uh, photograph size and convert photograph format, तो उसमें आपको वो ऑलरेडी ऑनलाइन टूल्स दे देगा जहाँ पे आप जेपीजी पीएनजी में अपनी फोटोग्राफ को कन्वर्ट कर सकते हैं। फ्रंट फेसिंग फोटोग्राफ है, सेल्फी नहीं हो सकती, राइट, इन लाइट बैकग्राउंड। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी किसी सफ़ेद दीवार पे अपनी फोटोग्राफ लेके जेपीजी फॉर्मेट में आपके कैमरास फोटोग्राफ क्लिक करते हैं तो आप उसको खींच के यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। फिर आपका gender you have to select and see there are three genders, male, female and transgender. Parent and guardian का नाम, यहाँ पे आप अपने फादर का नेम लिखिए, अगर सर्वाइविंग फादर है और मदर का नाम लिखिए अगर सर्वाइविंग मदर है, जो भी आपके लोकल गार्जियन है आप उनका भी नाम लिख सकते हैं। अगर आप एनआरआई स्पॉन्सर्ड कैटेगरी पे हैं तो येस और नो पे आपको क्लिक करना है। अगर आपके पास S T, S C, O B C का कैटेगरी है, राइट, तो उसके लिए आपको सर्टिफिकेट यहाँ पे करना है और पीडीएफ का साइज जो है 1.5 एमबी में होना चाहिए। अपना एप्लीकेशन, एप्लीकेंट का नाम जो 10+2 के सर्टिफिकेट में है, राइट, आप ट्वेल्थ अपीयरिंग है तो आपके पास ट्वेल्थ टेन प्लस टू का सर्टिफिकेट नहीं होगा। फॉर that आप क्लास टेंथ के रिजल्ट में जो आपका नाम है आप उसको लिख सकते हैं। अगर आपने सब्सिक्वेंटली कोई करेक्शन कराया है तो करेक्टेड नाम का डॉक्यूमेंट होता है आपके पास, आप वो करेक्ट नाम अपना लिखिए, राइट। अपने साइन को प्लीज लेजिबल तरीके से, सिंपल साइन आपका जो है आप उसको बना के यहाँ पे इमेज अपलोड करिएगा। Again signature should be in black और ब्लू विथ वाइट बैकग्राउंड। ये डॉक्यूमेंट, ये चीज़ें आपको उसी कैटेगरी में फॉलो करना है। अपना बर्थ डेट का डे सेलेक्ट करिए, मंथ सेलेक्ट करिए, ईयर सेलेक्ट करिए। अगेन यहाँ पे कैविएट इशू कर देता हूँ, आपका जो औपचारिक है, ऑफिशियल बर्थ डेट है, आपको वही लिखना है। आपका ओरिजिनल बर्थ डेट और ऑफिशियल कभी-कभी अलग होता है, तो ऑफिशियली जो आपके क्लास टेंथ में आपका बर्थ डेट था, that is a valid birth date, तो आपको वही सेलेक्ट करना है, राइट। आप अपना बर्थडे मत बताने लगेगा कि कंसोर्शियम को आपको आपका बर्थडे जानने में कोई उत्सुकता नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं है। अगर आप एनआरआई कैटेगरी को क्वालिफाई करते हैं तो फिर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है, येस और no, right. NRI sponsored category को है तो आप वहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। ऑल इंडिया कैटेगरी में अगर आप अदर बैकवर्ड क्लास करते हैं तो फिर आपके लिए ये ऑप्शन जो है ओपन हो जाएगा। आपको डिक्लेरेशन देना है कि क्या आप नॉन क्रीमी लेयर को बिलोंग करते हैं। अगर आप येस करते हैं तो डॉक्यूमेंट मांगेगा, नो करते हैं तो आपसे वो डॉक्यूमेंट मांगेगा फॉर दैट पर्पस, राइट। अगर आपका पीडब्ल्यूडी कैटेगरी का सर्टिफिकेट है तो उसमें भी आपको आ, क्या करना है, उसका डॉक्यूमेंट करना है। Only candidates with percentage disability of greater than और equal to 40% are eligible. PWD certificate मिलता है जिसमें आपकी डिसेबिलिटी स्टैंडर्ड्स बताए जाते हैं कि कितने परसेंट तक आप डिसेबल्ड हैं या स्पेशली एबल्ड हैं, राइट। तो आपको 40% के ऊपर ग्रेटर देन और इक्वल टू 40% आर एलिजिबल। अगर आप BPL below poverty line family के हैं तो आप उसको भी यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। फिर जब आपने इसको सेलेक्ट कर लिया, हालांकि आप, आप देखेंगे कि इससे रिलेटेड आपसे कोई डॉक्यूमेंट एज सच वो नहीं मांग रहा है, वो आपसे सिर्फ और सिर्फ आपसे आपके रिजर्वेशन के कैटेगरी का डॉक्यूमेंट जो है वो मांग रहा है, राइट। उसके बाद जब आप येस करेंगे तो आपको submit a copy of the relevant certificate issued by competent authority again with the 1.5 MB। तो आप ये पर्टिकुलर्स में बहुत बहुत ध्यान से भरिएगा। आपके जो भी कास्ट सर्टिफिकेट्स होते हैं वो यूजुअली 5 इयर्स तक वैलिड होते हैं, legally they are valid for 5 years, right. तो आप अपने उसके सर्टिफिकेट को बना लें और उसको अपलोड यहाँ पे ध्यान से करें, वैलिड होना चाहिए। फोटोकॉपीड डॉक्यूमेंट नहीं अपलोड करेंगे, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का आप पीडीएफ अपलोड करेंगे, यहाँ पे जेपीजी वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पे मिस्टेक होती है, फालतू के यूजलेस कन्फ्यूजन क्रिएट होते हैं और फॉर्म फिल करने में डिले होता है। लेकिन यहाँ पे मैं साथ साथ ये भी बता दूँ कि आप फॉर्म को पहले भर दीजिए, ज़्यादा सही रहेगा। टेस्ट प्रेफरेंस में अगर आप फॉर्म फिल पहले कर चुके हैं तो आपको हो सकता है कि आपके नज़दीक का कोई सेंटर मिल जाए। डिले फॉर्म करने में कोई सेंस नहीं समझ में आता, अगर फॉर्म भरना ही है तो उसको टाइम पे पहले ही भर दो। लास्ट स्टेज में क्या होता है, कई बार एस्पिरेंट्स एक एक साथ वेबसाइट पे आते हैं, सर्वर क्रैश करता है, वेबसाइट में टेक्निकल फॉल्ट होने लगता है और आप इस जगह पे रिस्की रिस्कियर बिजनेस में आ जाओगे। इसीलिए बेटर है कि आप क्या कर दीजिए, फॉर्म को टाइमली भर दीजिए। उसके बाद कम्युनिकेशन डिटेल्स में बहुत सिंपल इन्फॉर्मेशन है, आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस है जिसको आप अभी मौजूदा स्थिति में अगर आप कहीं हॉस्टल में रह रहे हैं, आप कहीं पे प्रिपरेशन के लिए वहाँ पे आए हुए हैं, तो आप अपना कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपके परमानेंट एड्रेस से सेम हो। आपका परमानेंट एड्रेस जो है वो हो सकता है कि करस्पॉन्डेंट एड्रेस हो, लेकिन यही वो वही डॉक्यूमेंट होगा जो आपने अपने सारे औपचारिक अभिलेखों में जो गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो भी आपके पास, उसमें आपने जो भरा हुआ है, whatever whatever you know particulars are there in your Aadhaar card, in your twelfth, tenth marksheet, they have to be entered here. तो ये बहुत ही सिंपल इंफॉर्मेशन है, याद रखिएगा। एक ऑल्टरनेट ईमेल आईडी और एक ऑल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर प्रोवाइड करिएगा। आप अपने मदर फादर का प्रोवाइड कर दें इस जगह पे तो बेस्ट है। ऑल्टरनेट ईमेल आईडी आप ऐसी प्रोवाइड करिए जो किसी दूसरे डिवाइस में लॉक होती है। फ़ोन खो जाए, कोई सिचुएशन हो जाए तो आपकी ऑल्टरनेट ईमेल आईडी आपको कल को हेल्प कर सकती है। अच्छा, सब चीज़ को करने के बाद आपको एक चीज़ याद रखनी है, सेव एज ड्राफ्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, सेव एज ड्राफ्ट करेंगे, फिर आप नेक्स्ट सेक्शन पे जाएंगे। कम्युनिकेशन बहुत ही सिंपल होता है, कम्युनिकेशन को फिल करना हमारे पास, उसमें ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता है। फिर उसको सेव एज ड्राफ्ट करके क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन पे आएंगे। जब क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन पे यू विल कम, राइट, तो फिर क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन में यहाँ पे इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, राइट। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन डिटेल्स में सी, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन जब आप पूछ रहा है तो आपसे पूछ रहा है ten plus two, arts, commerce, others, science. तो usually students art, humanities, commerce या साइंस में आ जाते हैं, राइट। टेन प्लस टू और इक्विवेलेंट इट्स अदर्स में देयर आर अगेन, अब कोई ओपन स्कूल से कर रहा है, ठीक है, मल्टीपल कॉम्बिनेशंस ले रखे हैं तो वो करेगा इस तरीके से। फिर देखिए लिखा हुआ है कि अपीयरिंग है या अपीयर्ड और पास्ड है। तो अगर आपका ट्वेल्थ 2024 में ऑलरेडी हो चुका है तो आप पास्ड हैं। जून 24 में आपका ट्वेल्थ हो चुका है तो आप पास्ड हैं। अगर आपका जून 2025 में ट्वेल्थ कंप्लीट होगा तो आप अपीयरिंग हैं। तो जो अपीयरिंग कैंडिडेट है उसको क्या करना है, अपीयरिंग कैंडिडेट यानी जो बोर्ड्स देगा अगले साल और CLAT 2025 वो दे रहा है दिसंबर में, तो वहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको आप अपीयरिंग अपीयर्ड लिखना है, मंथ ऑफ पासिंग आपको यहाँ पे जून लिखना है, ईयर ऑफ पासिंग आपको 2025 करना है और परसेंटेज ऑफ मार्क्स को ब्लैंक छोड़ के सेव एज ड्राफ्ट करना है। फिर आप टेस्ट प्रेफरेंस सेंटर पे आइए, राइट, टेस्ट प्रेफरेंस सेंटर पे आएंगे। अब यहाँ पे आप देखिए सारी सिटीज़ आपको नहीं मिलेंगी, there are list of cities जो कि हैं यहाँ पे अवेलेबल। तो Uttar Pradesh Agra, Allahabad, right, then you will find Aurangabad, Bareilly, फिर मध्य प्रदेश में भोपाल इज़ देयर, छत्तीसगढ़ का बिलासपुर इज़ देयर, उड़ीसा का Bhubaneswar is there, Chandigarh, Chennai, and उसके हिसाब से आप सिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इंदौर, जबलपुर और राजस्थान में it is Jaipur, right, Rajasthan में you will find Jaipur is there, Rajasthan में you will find Jodhpur to be there, right, and इसी हिसाब से आप अपनी सिटीज़ को यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। और आपके होम टाउन से जो पास में हो, test preference centre 1, test preference centre 2 and test preference centre 3, ये जो चीज़ है आप सेलेक्ट करिए। सबसे पहले नियरेस्ट को सेलेक्ट करिएगा, फिर जहाँ पे आपके कोई रिलेटिव अगर रहते हो तो आप कोशिश करिए कि आप ऐसे सिटी को चूज़ करें। और होता क्या है कि अगर मान लीजिए ये फिल हो गया, ये सेट टेस्ट प्रेफरेंस नहीं मिला, फिर आपको दूसरा मिलेगा, राइट, लिखा हुआ है depending on the total number of applications in each centre there may be changes on the list of the test centers. Candidates will be notified if there are changes to the preferences they submit. अगर आपने तीन प्रेफरेंस भरी और इसमें भी कोई चेंज हो रहा है तो वो आपको नोटिफाई कर देंगे। वैसे होता नहीं है ऐसा, यूजुअली अपने को ईजिली टेस्ट सेंटर जो है वो यहाँ पे मिल जाता है। फिर अगेन उसको भी सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। Let us say since we are in Jodhpur so we'll select Jodhpur. Second one हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे Jaipur, Jaipur, and third center I can select to be, uh, let us say Indore, right, and I'll save as draft. फिर टेस्ट प्रेफरेंस सेंटर को करने के बाद रिजर्वेशन पे आएंगे, राइट। अब पर्सनल इंफॉर्मेशन में यहाँ पे जब आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे ना, तब वो आपको रिजर्वेशन पे लेके जाएगा। सेव एज ड्राफ्ट करना है, इसको क्लोज करना है, right. That is, that is how you will see this. And then आपका जो भी एप्लीकेशन नंबर है वो आपको यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा, राइट। आपको देखिए उसके बाद जाके अपनी ईमेल आईडी को भी जब आप ये पूरी इंफॉर्मेशन फिल कर देंगे, एप्लीकेशन को जब आप फिल कर देंगे, राइट। अभी क्योंकि मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स नहीं भरे हैं तो मुझे सबमिट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। Once you will cover all the information, fill all the documents, आपको <coughs> सबमिट का इंफॉर्मेशन मिलेगा और वहाँ पे जब आप सबमिट कर देंगे सेव एज ड्राफ्ट करने के बाद, जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स को करके सबमिट कर देंगे यहाँ पे, फिर आपको वैलिडेट करनी रहेगी अपनी ईमेल एड्रेस। इसको भी, अ, इनकम्प्लीट नहीं छोड़ेंगे for a very simple reason, for a very common reason that जब आप CLAT कंसोर्शियम से, अ, ऑब्जेक्शंस रेज करते हैं तो इट इज़ ऑलवेज सजेस्टेड कि आप अपनी, अ, वैलिड ईमेल आईडी से क्या करिए, फिल करिए। अब आपको दिखाई देगा यहाँ पे कुछ उन्होंने और कैविएट्स लिखे हुए हैं जो हमने आपको पहले भी बताए हैं कि आपका राइट टू एडमिशन नहीं है, राइट। आपको please note that you need not finish the application process in one sitting. You can save your application at any stage and always come back and continue, right. आपको ये कह रहे हैं कि कोई ज़रूरत नहीं है कि आप अपने application process को एक ही बार में भरिए। अगर मान लीजिए आपका कोई डॉक्यूमेंट है जो ख़राब है या आपने रिन्यूअल के लिए डाला है या उसको सुधरवाना है या नया बनवाना है, तो आप वहाँ पे अभी अपनी सारी अदर डिटेल्स को सेव करके, क्योंकि आपका एप्लीकेशन नंबर ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है एक, हाँ ठीक है, आपने रजिस्टर कर दिया है, आपका एप्लीकेशन नंबर क्रिएट हो चुका है, तो फिर आप क्या कर सकते हैं, उसके बाद कुछ समय के बाद भी या आपको फॉर्म एडिट करने का ऑप्शन देते हैं। फिर अगर आप इसमें last day for receiving the applications देखेंगे तो दिस इज फिफ्टींथ अक्टूबर 2025 और CLAT दिसंबर टू थाउजेंड, फर्स्ट दिसंबर 2025 को हो जाएगा, राइट। तो एप्लीकेशन ओपन हो चुके हैं 15 जुलाई को, 15 अक्टूबर तक रहेंगे। टाइम आपके पास बहुत है, लेकिन कई सारी टेक्निकल इश्यूज को अवॉइड करने के लिए इट्स बेटर दैट अपने इन प्रोसेस को आप क्लियर करिए। तो वापस से मैं आपको बहुत क्विकली ले जाता हूँ। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में फोटोग्राफ पर्टिकुलरली भरिएगा, साइन के लिए बहुत पर्टिकुलर रहना है, अपने परमानेंट एड्रेस के साथ साथ अपने इन डॉक्यूमेंट्स के साथ भी बहुत पर्टिकुलर रहना है, बिकॉज ये आपका राइट टू एडमिशन रिजेक्ट कर सकते हैं। You need to be very very, कोई भी फॉल्स डॉक्यूमेंट मत करिएगा। अगर नहीं है आपके पास सर्टिफिकेट तो आप उस क्राइटेरिया को मत फिल करिए, आप रिस्क मत लीजिए, अपने एडमिशन को रिस्क में मत डालिएगा। फिर आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपका प्रेजेंट एड्रेस हो सकता है, आपका परमानेंट एड्रेस आपका वैलिड डॉक्यूमेंट होगा। यही चीज़ मैंने आपको बर्थ डेट के लिए भी बताई थी कि अपने बर्थ डेट को प्लीज़ गलत मत करना, तुम्हारी आइडेंटिटी सही मानी ही नहीं जाएगी। आपको ऑफिशियल बर्थ डेट सेलेक्ट करना है। टेस्ट प्रेफरेंस सेंटर्स आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन डिटेल में अगर आप अपीयर्ड हैं तो आप यहाँ पे अपीयर्ड चूज करेंगे 2025 में। ईयर ऑफ पासिंग जाहिर सी बात है उन दैट केस विल बी 2024। अगर आप अभी ट्वेल्थ में हैं तो आप यहाँ पे अपीयरिंग कर सकते हैं। यहाँ पे एक गौर फरमाने वाली बात यह है कि CLAT 2025 का पेपर 11 स्टैंडर्ड का स्टूडेंट भी फिल कर सकता है, राइट। 11 स्टैंडर्ड का स्टूडेंट भी फिल कर सकता है, just to, just to assess, but then ये ट्वेल्थ और ड्रॉपर वाले जो हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। एंड टेस्ट प्रेफरेंस सेंटर के बाद आपको नेक्स्ट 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 करने के बाद रिजर्वेशन पे लेके जाएगा and it will ask, it will ask you all the valid documents that you have already provided here. उस कैटेगरी में आपके लिए ज़रूरी है, राइट। सो I believe that this particular process was clear to you, right? And once you once you enter everything, it will ask you to submit and pay the fees, and आपकी photograph और आपका जो signature है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। That will you will find here, right? Because I have not filled the details, वरना ये बेसिक डिटेल होती है एप्लीकेंट का नाम, आपका DOB, तो DOB अपना सही भरिएगा, program applied, status, application not yet submitted, email ID need to be validated and application number. After you have done, it will be showing you, it will be taking you to a payment link, जहाँ पे आप जाके फॉर्म को पेमेंट कर सकते हैं। और वो प्रोसेस काफ़ी सीमलेस होता है, काफ़ी ट्रैक्टेबल होता है, आप प्रोसेस उसमें प्रॉब्लम आपको ज़्यादा नहीं आएगी। बहुत ही सिंपल तरीका है Form Filling का, कोई कॉम्प्लिकेटेड तरीका नहीं है। याद रखिएगा, अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी दिक्कत हो रही है Form Filling करने में, तो आप प्लीज़ अपने नियरेस्ट कंसर्न्ड गार्जियन से या हमारे सेंटर मौजूद हैं तो आप उनसे कंसल्ट कर सकते हैं, या आपकी कोचिंग इंस्टीट्यूशन है आप उनसे ज़रूर सलाह करिए। अपने मेंटोर के साथ बैठ के फॉर्म को फिल करेंगे तो ज़्यादा आपके लिए कारगर और फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि कोई डाउट रह जाता है तो वो रिजॉल्व हो जाएगा, राइट। कोई भी ओवर्ट स्टेप लेने के पहले एक बार कंसल्ट कर लीजिएगा। अगर आपको इसके बावजूद भी कोई डिफ़िकल्टी आ रही है Form Filling करने में तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, हम आपसे डायरेक्टली कनेक्ट करेंगे। हम चाहते हैं कि हम आपकी Form Filling में CLAT 2025 में किसी भी तरीके से अगर हम आपकी हेल्प कर सकते हैं तो हम उसका एक, आपके लिए एक सारथी बने, आपके, आपके लिए साधक बने, आपके लिए एक रास्ता बने, ज़रिया बने। और अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा, हम आपके कमेंट में वहीं पे आपको रिप्लाई दे देंगे, आपको प्रोसीजर समझा देंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है वैसे। CLAT 2025 के फॉर्म आउट हो चुके हैं और आपको भर देना चाहिए। 15 अक्टूबर लास्ट डेट है, बट हम लास्ट डेट तक का वेट नहीं करेंगे। सो आई बिलीव आपको समझ में आ गया होगा CLAT 2025 का कैसा फॉर्मेट है, कैसा तरीका है Form Filling का। इसको तुरंत करने चले जाइए, please get and you know get on and get going वाले मोड में आ जाइए। And all the very best for your preparation. I hope you make the most out of it.